गुद आप्टरनून डिया स्टुडर्स आप सभी कैसे हो बढ़िया हो वेरी गूर्ड मैं भी बढ़िया हूँ तो अभी हमारा हिंदी का पिरियड है हाँ मुझे मालूम है आपको हिंदी का पिरियड बहुत ही अच्छा लगता है है ना बच्चो हाँ तो आज हम कुछ गिसका चित्र है ये ओखली का चित्र है तो ओखली यानि कि आज हम ओवर्ण की पह्चान करने वाले है ठीक है बच्चो और एक चित्र में आपको दिखा रही हूँ ये देखो ये किसका चित्र है अउरत हाँ ओसे अरत आती है तो ये दो दोनों जो शब्द है O से ओखली तो ओखली शब्द की जो शुरुआत है वो O बरन से होती है ठीके और इसके बाद जो औरे शब्द मैंने अभी बताया वह शब्द भी O से शुरू होता है ठीके बच्चो तू देखो यहां पे मैंने O लिखा हुआ है तो इसके उपर सिर्फ एक ही मात्रा आती है ठीके और यहां पे मैंने O लिखा है तो इस पे दो मात्रा ये आती है ठीके बच्चो तो अभी हम O कैसे लिखेंगे तो आप मुझे बताओ O से सिर्फ ओखली यही शब्दा आता है क्या? बिल्कुल नहीं O से कई सारे शब्दों की शुरुवात आती है तो देखो बचो आपका जो बवबुख है इसमें देखो यहाँ पे दिखाया हुआ है O से ओखली यह तो अभी हमें मालूम है O से ओढ़नी यानि कि दुपट्टा और O से O, O C R E की जिसको मराठी में दवबिंदू कहते है ठीक है बच्चो? तो O से इतने सारे शब्दों की शुरुवात होती है उसके बाद O से सिर्फ अउरत ही शब्द शुरुवाता है क्या? बिल्कुल नहीं O से अउजार O से अउशधी अउशधी यानि की मेड़ी सीन ये इतने सारे शब्दों की भी शुरुवात होती है बच्चो इतने ही शब्द नहीं कई सारे शब्दों की शुरुवात O और O वर्ण से होती है तो अभी आपने देखा कि O और O वर्ण में क्या फरक है? क्या अंतर है, दोनों एक जैसे दिखाई देते हैं हमें, लेकिन इसके उपर एक मातरा है, और इसके उपर कितनी मातरा है, हाँ, दो मातरा है, ठीक है बच्चों, तो अभी आपके पढ़ाई, कैसे करेंगे आप, बहुत अच्छे से करेंगे, हाँ, तो देखो, पेज नमबर ह हमारा, यहाँ पे हमारा अबुक है, यह देखो, हाँ, और इसके उपर पेज नमबर आपको 32 और 33 पे कुछ लिखना है, तो आपको क्या लिखना है, ओवर्न लिखना है, ठीक है बच्चों, तो आप अपकी पेंसिल हाथ में ले लो, हाँ, और इरेजर का अप इस्तमार हों, बिल्कुल नहीं करने वाले, हाँ, तो यह ओवर्न जो है, यह देख देखकर आपको यहाँ पर अच्छे हैं ब्रेटी में लिखना है, ठीक है, और लिखते समय आपको बोलना भी है, क्या बोलना है आपको, चलो, बोलो मेरे साथ, ओ से ओखली, रसुई किशान, पीट पीट कर भी आती काम, तो यह ओखली है, यह रसुई में काम आती है, ठीक है, एक बार फिर बोलेंगे, चलो बच्छो, मेरे साथ बोलो, और आपकी उंगली हाँ पर रखो, हाँ, ओ से ओखली, रसुई किशान, पीट पीट कर भी आती काम, तो ओखली का इस्तमाल रसुई में करते है, तो पहले हम क्या करेंगे, ओ से ओखली, ओ से ओढ़नी, ओ से ओस, इस तरह से आपको बोल बोल कर ओवरन लिखना है, ठीक है बच्छो, तो ये पन्ना जब आपका लिटकर पूरा हो जाएगा, तब आप यहाँ पेश देखो, यहाँ पे क्या है, 33 पेश नमबर पे, हमारी एक्टिवीटी है, और इससे पहले यहाँ एक ग्रुह कारिया, ग्रुह कारिया नहीं कि हो वो तो आप करेंगे, हाँ, क्योंकि मुझे मालूब है, मेरे सब बच्चे कैसे है, बहुत होशी यार है, है न, हाँ, तो यह ओखली, यह जो चित्र है हमें, वो कलर करना है, जो चित्र आपको जो भी कलर अच्छा लगेगा, जो भी रंग अच्छा लगेगा, वो उसमें अच्छे से भर दो आप और इसको कलर करो, ठीके, पर काले कलर का इस्तमाल हम नहीं करेंगे, काले रंग का इस्तमाल हम नहीं करेंगे, ठीके बच्चो, तो यह ओखली, तो देखो, activity पढ़ो मेरे साथ, क्या है, color the picture and write the collection later in the box, यानि कि आपको ये ओखली का जो चीत्र है, उसको कलर करना है, ठीके, और यहाँ पे क्या लिखना है, कौन सावर लिखना है, O, very good, तो यह देखो मैंने आपके लिए ड्रॉग किया है, ओखली का चीत्र, अच्छा है ना, हाँ, और आप यहाँ पे लिखोगे, O, O से, ओखली, इस तरह से आप लिखोगे, ठीके, तो हमारा O, वरणा की पढ़ाई अभी पूरी हुई, हाँ, तो इसके आगे हम देखेंगे O, वरणा, O, बहाद ही कैसा है, सीदा सादा है, O की तरह है, लेकिन इसके उपर कितनी मात्राय आती है, दो मात्राय आती है, ठीके बच्छो, तो देखो, O से अउरत, मालूम है आपको, हमारी मा भी अउरत है, है न, हाँ, तो यह जो अउरत है, यह O आपको अच्छे से लिखना है, ठीके, तो देखो, O से अउरत, मा है हमारी, पहने साडी, लगती प्यारी, तो हमारी मा कौन है, अउरत है, और वो क्या पहनती है, साडी, और दिखती कैसी है? बहुत ही प्यारी, हमें हमारे मा बहुत प्यारी लगती है, है ना? हाँ, तो यहाँ पे यह चीतर दिया हुआ है, अउरत का, याने की मा का, ठीक है? तो यह अउँ आपको अच्छे से यहाँ पेंसिल से लिखना है, हाँ? तो मैं यहाँ पे आपको लिख कर दिखाती हूँ कि कीस तरह से आपको ओ लिखना है तो देखो बच्चो यहाँ पे हम लिखेंगे हाँ ओ, ओ से ओ रद ओ से ओ रद तो बच्चो मुझे यह बताओ कि ओ से सिर्फ ओ रद यही शब्द शुरू होता है क्या? बिल्कुल नहीं तो ओ से कई सारे शब्दों की शुरुवात होती है? हाँ ओ से ओ जार ओ से ओ शभी यह भी शब्द ओ से ही शुरू होते है अवरन से ही शुरू होते हैं ठीके बच्चो तो यहाँ अवरत यह आपका लिखकर पूरा होने के बाद हाँ आगे जाएंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है ग्रिहकार यह हो वर्ट वो तो बहुत आसान है है ना और यहाँ पर है एक्टिविटी तो एक्टिविटी में क्या लिखा हुआ है देखो Stick the picture of your mother and write the correct letter in the box यानी कि आपको अपनी मा का फोटो आपके मा का फोटो आपके पास होगा है ना हाँ तो वो ही फोटो आपको यहाँ पे चिपकाना है हाँ यहाँ पे आपको चिपकाना है और उसके बाद यहाँ पे आपको क्या लिखना है और आपको यहाँ पे लिखना है इस प्रकान यहाँ पहले हम अ लिखेंगे हमें आता है अ उसके बाद हम देंगे खड़ी लाइन हाँ खड़ी रेशा लिखेंगे और इसके उपर हम दो मात्रा देंगे कितनी मात्राय देंगे? दो मात्राय देंगे देखो बच्चो आ गया सभी को यहाँ पे देखो कि आप सुचुके कि करनी का मैडम ने इससे पहले सिर्फ एक एक ही वर्ण हमें सिखाया था या पढ़ाया था हाँ लेकिन आज मैंने दो वर्ण लिये है कौन से दो वर्ण लिये है? O और O तो क्यों लिये मैंने दो वर्ण? बहुत ही आसान है क्योंकि यहाँ पे जो O वर्ण है और O वर्ण है इन में सिर्फ एथी मात्रा का अंतर है हाँ यदि आप देखोगे तो देखो यहाँ पे यहाँ पे एक मात्रा है और यहाँ पे कितनी मात्राए है? दो मात्राए है तो एक मात्रा O पे और दो मात्रा O पे बहुत ही आसान है और इसमें इसलिए मैंने ये दो वर्ण आज आपको पढ़ाए है इनकी आपको पहचान करवाई है और आपको डरने की कोई बात नहीं है हाँ, आपके पास बहुत समय है ये जो पढ़ाई है, ये आप धीरे-धीरे करोगे तो भी कोई बात नहीं लेकिन अच्छे से करो, गुड हैं डाइटिन में करो ठीक है बच्चो? हाँ, तो हमारा ये अबुक का वक्त हो गया है हो गया है? हाँ, और अब हमारा बोवर्ग भी कम्प्रिट हुआ है बोवर्ग वर्ग, ठीक है? हाँ, तो इसके बाद बारी आती है हमारे नोटबुक की बारी आती है है ना हाँ तो इस पे आपको इस तरह से दो बार ओ लिखना है कितनी बार लिखना है दो बार और लिखते से मैं जिस तरह से मैं बोलती हूँ ओ से ओ खली ओ से ओ ओ से ओ नी इस प्रकार आपको बोल बोल कर लिखना है ठीक है हाँ इसके बाद ओ के बाद हमने कौन सा वरनसी था आज ओ तो ये भी आपको कितनी बार लिखना है दो बार लिखना है और ये ओ लिखते समय भी आपको बोलना है ओ से औरत ओ से और क्या आएगा ओ जार हाँ ओ से ओ शधी ये लिख बोल बोल कर आपको लिखना है ठीके बच्चो त तो यहां तक आपकी पढ़ाई अभी पूरी हुई है इसके बाद बारी आती है हमारे वर्कशिट की तो हमारे स्कूल का नाम क्या है बताओ मालूम है न आपको हाँ तो हमारे स्कूल का नाम है रोटरी इंगलीश मेडियम स्कूल खेड तो यहां पे आप सभी पहली कक्षा में हो और हमारा पिरेड काउन सा है हिंदी का तो यहां ओ से ओठ भी आता है यह ओड है और यहां पे है ओखली तो यहां पे आपको ओ अच्छे से लिखना है गूर हैंडराटिंग में लिखना है यह देखो गिस तरह से है उसके बार यदि आप पेश टर्ण करोगे तो आपको यहां पे भी तीन चित्र दिखाए देंगे पहला चित्र है ओसका उसके बार है ओट है और उसके बार है ओम है तो आपको पहला अक्षर से फिलिखना है ओ ठीकै और आप यदि अच्छे जाली हूँ, हाँ, बड़ा स्टार, तो कीन बच्चों को स्टार चाहिए, सभी बच्चों को चाहिए, चाहिए न, हाँ, तो आप ये ओ लिखो अच्छे से ठीक है, उसके बाद, ये वर्क्षिट आपके पूरी होने के बाद, आप ओ, यह वर्क्षिट आपको छूडानी है, उससे आउजार, आउशरी, आउरत, इतने सारे शब्द शूरू होते हैं, ठीके, तो ये भी वर्क्षिट आपको अच्छे से छुडानी है, और ये आउज जो है, ये आपको बार-बार लिखना है, इसको अच्छे से ट्रेस करना है, ताकि आपको यह वर्क्षिट आपको आ सकें, ठीके बच्चों, और हमारी क्लास्टेस भी होती है, होती है, होती है न, हाँ, और वो कितने अंकों की होती है, कितने अंकों की होती है बच्चों, दस अंकों की होती है, यानि कि हमें दस माल की क्लास्टेस छुडानी होती है, पर बच्चों एक अच्छे से ध्यान म रखो, आप जब home work करते हो, तो आप मम्मी या देदी की मदद ले सकते हो, help ले सकते हो, पर आप class days अच्छे से चुडाओ, और वो सिर्फ खुद चुडाओ, उसके लिए किसी की help मत ले लो, क्योंकि ये हमारी class days है, हाँ, exam की तरह है, है ना, मेरे सब बच्चे कैसे है, बहु होशियार है, है ना, हाँ, तो यहाँ पर देखो, हमारी class days नंबर कौन सी है, 11, यानि की 11 हो, हाँ, तो यहाँ पर class days पर क्या है देखो, वरण O से शुरू होने वाले शब्दंपोर, टिक लगाओ, बहुत ही आसान है, है ना, और यहाँ पर एक से लेकर दस्त, मैंने हुए है, और उसके सामने मेंने बॉक्स दिये हुए है, तो आपको क्या करना है, यह ओवरण से कौन सा शब्द शुरू होता है, देखना है, और यहाँ पर सीर्थ क्या करनी है, आपको टिक करनी है, इस तरह से, बहुत यह आसन है, है ना, हाँ, उसके बाद यह हमारा class days, 12 नंबर, तो आउ से शुरू होने वाले शब्दों पर अभी क्या हमें करना है, टिक, और इसके लिए भी कितने अंख है, 10, तो यहाँ पर भी आपको इसी प्रकार छुडाना है, जी शब्द की शुरूवार आउ वरण सी होती है, उस शब्द के आगे जो बॉक्स है, बॉक् मत करो, वो बॉक्स ऐसे ही खाली रहने दो, ठीक है, तो अच्छे से आपकी पढ़ाई करो, अपना खुद का ध्यान रखो, और अच्छे से क्या करो, पढ़ाई करो, ठीक है बच्चों, धन्यवाद झाली रहने बॉक्स बॉक्स आपकी तबुद की बॉक्स बॉक्स